आखिर तुम हो कौन?
<laughs> लग गया।
शाहरुख खान की फिल्म Jawan जब थिएटर्स में दस्तक देगी तो उसे देखने के बाद पुणे के लोग जोर जोर से चिल्ला कर कहेंगे, अरे ये तो पुणे मेट्रो स्टेशन है, ये हमारा है। अब उनकी ये खुशी जाहिर है क्योंकि Jawan पहली ऐसी फिल्म है जो पुणे मेट्रो स्टेशन पर शूट हुई है। संत तुकाराम नगर मेट्रो स्टेशन हमें इस फिल्म में दिखाई देगा। वैसे शाहरुख खान भी पहली बार पुणे मेट्रो स्टेशन में ट्रैवल कर चुके हैं और इतना ही नहीं बल्कि शाहरुख की फिल्म को महसूस करने के लिए उनके कुछ फैंस ने भी पुणे मेट्रो से ट्रैवल किया। बस एक एहसास के लिए। किंग खान, आपने कितना दीवाना बना दिया है लोगों को। वैसे इस मेट्रो स्टेशन टीम का ये कहना है कि Jawan के बाद कोई फिल्म मेकर वहां शूट करने नहीं आया, पर आगे आने वाले ऑफर्स के लिए वो इंतजार कर रहे हैं। वैसे बहुत से लोगों को पहले लगा कि वो नागपुर मेट्रो स्टेशन है, पर ऐसा नहीं, क्योंकि फिल्म की शूटिंग लोकेशंस में मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद, पुणे इन्हीं लोकेशंस को शामिल किया गया है। वैसे इतनी जगहों पर शूट करना भी एक स्ट्रैटेजी है क्योंकि लोग एक्साइटेड होते ही हैं अपने शहर को पर्दे पर देखने के लिए। वैसे Jawan को ब्लॉकबस्टर साबित करने के लिए उसकी कास्टिंग भी जबरदस्त साबित होने वाली है, जिसमें विलन के तौर पर दिखेंगे विजय सेतुपति। वैसे विजय सेतुपति की इंटरेस्टिंग बातें हम जानेंगे ही, पर उन्हें एक बात बड़ी अजीब लगती है जब उन्हें कोई पूछता है कि अब आपका कौन सा हिंदी प्रोजेक्ट है, तो उन्हें फिल्म का नाम बताने की बजाय ये बताना पड़ता है कि मैं शाहरुख खान सर के साथ काम कर रहा हूँ या शाहिद कपूर कैटरीना कैफ के साथ काम कर रहा हूँ। जब लोग ऐसे बिग टैलेंट का नाम सुनते हैं तभी बातों को सीरियसली लेते हैं। सो सैड, कोई बात नहीं, अब Jawan में आपका जलवा देखेंगे ना। वैसे विजय का ट्रैक रिकॉर्ड है जहां उन्होंने नेगेटिव कैरेक्टर्स में हीरो को धूल चटाई है। वैसे सुंदरा पांडियन इस फिल्म में पहली बार उन्होंने नेगेटिव कैरेक्टर निभाया था। उसके बाद film Petta, Uppena, Master, Vikram, Tamil film Vikram Vedha, इन फिल्मों में कभी गैंगस्टर तो कभी ड्रग लॉर्ड बनकर सेतुपति ने हीरो के बारह बजाए थे। पर इतना पावरफुल विलन क्या आज हमें देखने को मिलता? मतलब कि ये इंडस्ट्री में ही नहीं होते हैं तो इंडस्ट्री को इतना कीमती हीरा कैसे मिलता? दरअसल सेतुपति के बारे में एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये स्कूल लाइफ में एवरेज स्टूडेंट थे। फिर टीनेज में अपने भाई बहनों को संभालने के लिए उन्होंने दुबई जाकर जॉब करना सही समझा, जहां पर उन्हें अच्छी सैलरी मिल रही थी। पर जब वो 2003 में इंडिया में आकर मार्केटिंग कंपनी में काम कर रहे थे, तब उन्हें एक डायरेक्टर ने कहा कि उनका फोटोजेनिक फेस है, मतलब सिंपल और अट्रैक्टिव फेस। उसके बाद ईयर 2010 में विजय सेतुपति ने अपना डेब्यू किया और जिस फिल्म से डेब्यू किया उससे तीन नेशनल अवार्ड्स मिले। इसका मतलब कदम रखते ही नेशनल अवार्ड्स उन्हें मिल गया।
ये तो वही बात हो गई कि ये जिस फिल्म को छूते हैं वो ब्लॉकबस्टर बन जाती है, मतलब Jawan भी ब्लॉकबस्टर है। और आपको इस बारे में क्या लगता है, अपनी राय हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।